Students, welcome to FUN N LEARN SCHOOL. मैं आपकी हिंदी की टीचर अनीता राजपूत। आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच का चैप्टर टू, फसलों के त्योहार के प्रश्न उत्तर। बच्चों, ये हमारा भाग तीन है। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? प्रश्न उत्तर। चलो आप अपनी किताब को खोलो। बच्चों, हमारा प्रश्न है पहला, मौसम का अंदाज। क्या लिखा गया है? मौसम का अंदाज। उसमें प्रश्न है, खिचड़ी में ऐसन जाड़ा हम पहले कब्बो ना देखनी, यहाँ खिचड़ी से क्या मतलब निकाल रही हो? तो उत्तर है, यहाँ खिचड़ी से मतलब मकर संक्रांति नामक त्योहार से है। मकर संक्रांति का त्योहार आता है बच्चों, उस दिन क्या बनाते हैं? खिचड़ी बनाते हैं। फिर आगे लिखा गया है, बाहर से देखने से समय का अंदाज क्यों नहीं हो रहा? जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अनुमान किस तरह लगाते होंगे? तो उत्तर है बच्चों, बाहर देखने से समय का अंदाजा इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि सूरज नहीं निकला था। जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अंदाजा सूरज की गति और उसकी चमक से लगाते हैं। तुम्हारी जुबान। आगे है, आज ई क क्या लिखा गया? आज ई क, आज ई लोग के उठे के नहीं खे, इसका अर्थ क्या होगा? तो आज इसका क्या, आज ये लोग उठेंगे नहीं क्या? फिर दूसरा लिखा गया है, जा भाग के देख केरा के पत्ता आयल कि नहीं। तो इसका अर्थ है दौड़ कर जाओ और देखो कि केला का पत्ता आया कि नहीं। फिर आगे प्रश्न दिया गया है बच्चों, भारत तेरे रंग अनेक, विविधता हमारे देश की पहचान है। फसलों का त्योहार हमारे देश के विविध रंग रूपों का एक उदाहरण है। नीचे विविधता के कुछ और उदाहरण दिए गए हैं। पांच पांच बच्चों का समूह एक एक उदाहरण ले और उस पर जानकारी इकट्ठी करे। जानकारी चित्र, फोटोग्राफ, कहानी, कविता, सूचनापरक सामग्री के रूप में हो सकती है। हर समूह इस जानकारी को कक्षा में प्रस्तुत करे। तो क्या है, भाषा के बारे में, कपड़े, नया वर्ष, भोजन, लोक कला और लोक संगीत। तो हम आगे देखते हैं। भाषा, भारत में अनेक भाषाएं बोली जाती है। उदाहरण के लिए हिंदी, मराठी, पंजाबी, कन्नड़, तेलुगु आदि। हिंदी यहाँ की मुख्य भाषा है क्योंकि यह अधिकतम लोगों द्वारा बोली जाती है। यह हमारी राष्ट्रीय भाषा भी है, है ना बच्चों। फिर दूसरा है कपड़े। यहाँ के लोग विविध प्रकार के कपड़े पहनते हैं। उदाहरण के लिए दक्षिण भारत में लुंगी पहनी जाती है। उत्तर भारत में सलवार, कमीज, घाघरा चोली, कुर्ता पायजामा आदि पहने जाते हैं। फिर है नया वर्ष। हिंदी कैलेंडर के अनुसार नया वर्ष होली के दिन होता है। ये भिन्न भिन्न प्रदेशों में भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता है।
फिर है भोजन। यहाँ भोजन में विविधता देखने को मिलती है। दक्षिण भारत में इडली डोसा मशहूर है तो उत्तर भारत में चावल, दाल, रोटी, सब्जी, राजमा आदि पसंद से खाए खिलाए जाते हैं। पश्चिम बंगाल में चावल मछली बड़े शौक से खाया जाता है। आगे दिया गया है, तुम्हें कौन सा त्यौहार सबसे अच्छा लगता है और क्यों? इस दिन तुम्हारी दिनचर्या क्या होती है? तुम्हें कौन सा त्यौहार अच्छा लगता है बच्चों? होली का? यहाँ उत्तर दिया गया है, होली का त्यौहार मुझे सबसे अच्छा लगता है क्योंकि इस दिन लोग ऊंच नीच का विचार भूलकर एक दूसरे गले मिलते हैं और खुशियाँ मनाते हैं। इस दिन मैं सुबह से ही काफ़ी सक्रिय रहता हूँ। तरह तरह की पिचकारियों में रंग भरकर लोगों पर फेंकता हूँ, स्वादिष्ट पकवान खाता हूँ और नए कपड़े पहनता हूँ। है ना बच्चों, आप भी ऐसे एंजॉय करते हो होली का त्यौहार? अन्न के बारे में, फसल के त्यौहार पर तिल का बहुत महत्व होता है। तिल का किन किन रूपों में इस्तेमाल किया जाता है पता करो। तो उत्तर क्या है? तिल से तिलकुट, रेवड़िया और गज्जक जैसी मिठाइयाँ बनाई जाती है। दूसरा प्रश्न है, तुम जानती हो कि तिल से तेल बनता है और किन चीज़ों से तेल बनता है और कैसे? हो सके तो तेल की दुकान में जाकर पूछो। तिल के अलावा सरसों, राई, सोयाबीन, सूरजमुखी, मूंगफली आदि से तेल बनाया जाता है। किसान और चीज़ों का सफ़र। किसान और खेती हम में से बहुत से लोगों की जानी पहचान दुनिया का हिस्सा नहीं है। विशेष रूप से शहर के ज़्यादातर लोगों को यह एहसास नहीं है कि हमारी ज़िंदगी किस हद तक इनसे जुड़ी हुई है। देश के कई हिस्सों में आज किसानों को ज़िंदा रहने के लिए बहुत मेहनत और संघर्ष करना पड़ रहा है। अगर यह जानने की कोशिश करें कि हम दिन भर जो चीज़ें खाते हैं वे कहाँ से आती है तो किसानों की हमारी ज़िंदगी में भूमिका का हम समझ पाएंगे। आलू की पकौड़ी, बर्फ़ी, आइसक्रीम, इन तीनों चीज़ों के बारे में नीचे दिए बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए जानकारी इकट्ठी करो और मेरी कहानी के रूप में लिखो। है ना बच्चों? ये हमारे प्रश्न उत्तर थे। आपको इन प्रश्न उत्तर को आपकी हिंदी की नोटबुक में लिखना है, वो भी बहुत अच्छी अच्छी राइटिंग में। ओके बच्चों।